ताहिरा कश्यप से स्कूल के दिनों में दिल दे बैठे थे आयुश्मान खुराना पोड एक्जाम पर पड़ा था सर एक्जाम टाइम में कैसे किया आयुश्मान ने ताहिरा को प्रपोज जब आयुश्मान स्ट्रगल कर रहे थे उस वक्त उनकी पतनी ताहिरा कश्यप ने उन्हें किया पूरा सपोर्ट शादी के वक्त आयुश्मान खुराना के एकाउंट में थे सिर्फ 10,000 रुपए वेल आयुश्मान खुराना और ताहिरा कश्यप जैसे कूल कपल्स कम ही देखने को मिलते हैं इनके बीच ऐसा कमफर्ट जोन, बॉन्ड और लव देखने को मिलता है कि जानने को जी चाहने लगता है कि आखिर इनके इस मजबूत रिष्टे का सीक्रेट क्या है आज जानिये उनकी लव स्टोरी Interestingly, आयश्मान खुराना ने बॉलिवूड में कदम रखने से पहले ही शादी की थी आयश्मान खुराना और ताहिरा का शब स्कूल फ्रेंड्स हैं दोनों साथ में फिजिक्स की कोचिंग करते थे आयश्मान और ताहिरा की मुलाकात फैमिली डिनर के दौरान हुई थी एक बार ताहिरा ने उनकी और आयश्मान की पहली मुलाकात का जिक्र एक इंटर्व्यू में किया था उन्होंने रिपोर्टेडली बताया एक दिन मेरे पिताजी ने मुझसे और मेरी मा से कहा और उनसे पूछेंगे कि हम अपने competition entrance exam में कैसा perform करेंगे। जब हम रात के खाने पर पहुचे तो वहाँ आयुश्मान के अलावा कोई नहीं था जो मेरे पिता के दोस्त का बेटा हुआ। आज तक हम हमें साथ लाने के लिए अपने माता पिता को श्रेय देते हैं। मैं उनके strong attraction से काफी प्रभावित हुई। मुझे पसंद आया क्योंने कैसे बातचीत की। और मुझे उनका संगीत पसंद आया। वेल इसके बाद दोनों family friends बन गए थे। इसके बाद दोनों चंदिगड में college के दोरान भी एक साथ थे। स्कूल टाइम की love story आगे college और थेटर के दिनों में भी काफी फ्लरिश हुई। चंदिगड में दोनोंने साथ में थेटर किया। आयुश्मान अक्सर ताहिरा के लिए social media पर post करते रहते हैं और public platform पर भी ताहिरा के लिए प्यार का इजहार करते रहते हैं। लेकिन आयुश्मान ने मार्च 2020 में एक post किया था जिस पर fans ने जम कर प्यार बरसाया। इस post के जरीए आयुश्मान ने लोगों को बताया क्या खिर उन्होंने ताहिरा को प्रपोस कैसे किया था। आयुश्मान ने अपने post में लिखा। वो साल 2001 था, हम दोनों बोट परिक्षा की तैयारी में जुटे थे। सुबह के एक बचकर 48 मिनिट पर मैंने फोन पर अपनी दिल की बात ताहिरा को बताई थी। ब्रायन आडम्स के गाने चल रहे थे। इंसाइड आउट गाने का नाम था। अब करीब 19 साल का लंबा वक्त गुजर गया। आयुश्मान खुराना के भाई अपार शक्ती दोनों की लव स्टोरी के साक्षी रहे हैं। एक इंटर्व्यू में उन्होंने दोनों की लव स्टोरी के बारे में बताया। दोनों शादी के बाद चार साल लॉंग डिस्टेंस लेशन्शिप में रहे। भाईया मुंबई रहते थे और भाभी चंदिगर में। तब तक विराज भी हो चुका था। जब बिटिया अनुश्का हो गई और वो एक साल की भी हो गई। तब भाभी मुंबई शिफ्ट हुई। लॉंग डिस्टेंस ने उन दोनों के रिष्टे को और मजबूत ही किया। आयुश्मान और ताहिरा नॉवेंबर 2011 में शादी के बंधन में बंधे। आयुश्मान ने एक इंटर्विव में कहा था कि शादी के वक्त उनके एकाउंट में महस 10,000 रुपे थे। एक इंटर्विव के दौरान आयुश्मान ने बताया था कि कैसे उनकी शादी के बाद ताहिरा ने सब कुछ संभाला था। उन्होंने कहा जब मेरी शादी हुई तो मेरे पास पैसे नहीं थे। मैं एक स्ट्रग्लिंग अक्टर था जो अक्सर जुआ जैसा होता है लेकिन हमारे बीच कभी इगो प्रॉबलम नहीं आई। जब प्यार होता है वहाँ एहम की कोई जगह नहीं होती। भारत में बहुत से पुरुष इस तरह के पैटर्न में सुरक्षित नहीं महसूस करते हैं। आयुषमान और ताहिरा के रिच्टे का सबसे स्ट्रॉंग पॉइंट उनका कम्यूनिकेशन है। ये दोनों अपने विचारों को खुल कर शेर करते हैं। जिससे उन्हें रिलेशन्शिप से जुड़े इशूस सुलजाने में मदद मिलती हैं। यहाँ तक कि उन्हें किसी स जलन भी हो तो उसे भी वो जाहिर करते हैं। रिपोर्टेडली ताहिरा ने खुद बताया था कि करियर की शुरुआत में आयुषमान की एक्ट्रेसे संग ऑन स्क्रीन केमिस्टियों ने अनकमफर्टेबल कर देती थी। हाला कि आपसी बातचीत और समझ के साथ ये के दोरान उनका साथ दिया। संकट के समय में दुनों ने एक दूसरे का साथ दिया। इस साल मार्च महिने में आयुषमान खुराना और ताहिरा कश्यप ने एक साथ होने के 20 साल का जश्न मनाया। आयुषमान के लिए अपने प्यार का इजहार करते हुए ताहिरा ने इंस स्पेक्टरम के इस तरफ होना अमेजिंग है बिना किसी उम्मीद के मैं तुमसे प्यार में हूँ हैश्टाग 20 साल वेलाय उश्मान और ताहिरा की ये रोमेंटिक प्रेम कहानी वाकई में एडॉरेबल तो है ही साथ ही साथ दुनों कई मायनों में सभी के लिए एक इंस्पिरेशन भी है इनकी लव स्टोरी आपको अमेजिंग लगे की नहीं पोस करिये अपने कमेंज